तो कहा था कि दस वरस में इसकी समिक्षा होनी चाहिए क्या आज तक बिहार सरकार ने आरक्षन चाहे सेवाओं में हो या नामांकर में हो कभी समिक्षा करने का कस्ट की है सरकार कि हाँ कितना हमने अभी तक दिया है कितना आरक्षन है या नहीं है ये सरकार सोची है गजटेट इम्पलाइज के आरक्षन की बाद जहां आती है और उनाइस्ट्व एक्षतर से रोष्टर नियम लागू है और अब तक 16% ही होना चाहिए था लेकिन उनका आरक्षन अभी मात तीन परतिसत है तो 16% कैसे पुरा किया जाएगा सरकार को एज सोचना चाहिए उसी परकार से यह जो विभीन सैक्षिनिक संस्थाओं में आरक्षन की बात की जाती है आरक्षन अब बढ़ा दिये साई ध्यामदिक रूप में कौन नहीं चाहेगा क्यों बढ़े लेकिन धातल पर क्या है इसके बारे में भी कोई मेकनीजम डुपलप्ट करना चाहिए जो सरकार आज तक मेकनीजम डुफलप्ट नहीं किया है तो इससे कोई फाइदा नहीं होने वाला है इसलिए महोदे मैं करना चाहता हूँ कि यह रहे हमको बात नहीं समझ भारा है इनको कुछ आईडिया है इसमेरी किसे आदमीं को हमने बना दिया था मुख्य मंत्री कोई सेंस नहीं है इसको आए इसे ही बोलते रहता है कोई मतलब नहीं है हम कह रहे थे कि आप ही लोगों के साथ रहिए पाक के चलाया था साथ-पार्टी बें अभी जान करके भगा दिये उदर किया उदर रहे हैं इसे कर रहे हैं और और कोई सेंस है यह जो प्रचारित करता है सुना न बैचो न यार बैचो न आरे आप लोगों को जब छोड़ दिये थे बढ़िए भूलिये मत अरे तेरह में जब आप लोगों को छोड़ दिये थे अब अकेले थे तो हम चूनो रहे यार कुछ जानते हो बज़ो आहां मिसको बना दिये आई इसके बाद जितना मेरी पार्टी का लोग था सब हमको दो ही महीना में कहने लगा कि गड़बड है इसको हटाईए और आंत में हमको बात भी किया फिर हम बन गए थे कि यह भी मुख्यमंत्री थे अरी क्या मुख्यमंत्री था इस तो मेरी मुख्यमंत्री बना आप की आप उपर वाला भी जान लो आप बिना मत्तर का रोज इसको पब्लिस करते हो कोई सेंस है इसमें कि थोड़ांत्री महां होता है मुख्यमंत्री आपकी मानिय मुख्यमंत्री जी आपकी विशेश किर्पा हुई है तो मैं मने है हो गया अध्यक्यमंत्री मैं